हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग देखेंगे coordination compound के इंपॉर्टेंट टर्म, ठीक है, important terms of coordination compound. Coordination compound में कौन कौन सा इंपॉर्टेंट टर्म है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला जो हमारा है वो है Coordination Sphere, ठीक है। सबसे पहला क्या है? Coordination Sphere. इसी को कहते हैं कोऑर्डिनेशन एंटिटी, ठीक है। क्या कहते हैं इसी को? क्या कहते हैं दूसरे लैंग्वेज, दूसरे रूप में क्या कहते हैं? इसी का दूसरा नाम क्या हो गया? कोऑर्डिनेशन एंटिटी, ठीक है। इसी को कहते हैं आयोनाइजेशन स्फीयर भी कहा जाता है, ठीक है। तो Coordination Sphere का तीन नाम हो गया, कौन कौन सा? Coordination Sphere, कोऑर्डिनेशन एंटिटी या फिर आयोनाइजेशन स्फीयर, ठीक है। इसी को हिंदी में क्या कहते हैं? उपसहसंयोजन जालक, ठीक है। क्या कहते हैं? उपसहसंयोजन जालक, ठीक है। तो सबसे पहले जानेंगे Coordination Sphere कहते किसको है उसके बारे में। देखिए ये क्या था, Coordination Compound होने के लिए सबसे पहला बात क्या होना चाहिए, ये स्क्वायर ब्रैकेट होना चाहिए था, ठीक है। ये स्क्वायर ब्रैकेट था, इसी के अंदर एक क्या था, एम था, ठीक है। एम क्या था? Central Atom था, ठीक है, जो मेटल होता था। और इसी के चारों तरफ क्या होता था? Ligand होता था, ठीक है। इसी के चारों तरफ क्या होता था? Ligand होता था, ठीक है। तो Coordination Sphere या Coordination Sphere या कोऑर्डिनेशन एंटिटी या आयोनाइजेशन स्फीयर, उसी को हिंदी में क्या कहते हैं? उपसहसंयोजन जालक किसको कहेंगे, ठीक है, उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो किसको कहेंगे Coordination Sphere, ठीक है। तो Coordination Sphere किसको कहेंगे? Coordination Compound में जो ये स्क्वायर ब्रैकेट है, ठीक है, ये क्या है? स्क्वायर ब्रैकेट है, ये क्या है? स्क्वायर ब्रैकेट है, ठीक है। Coordination Sphere, coordination compound में जो Central Atom और Ligand एक स्क्वायर ब्रैकेट से घिरा होता है, ठीक है। ये Central Atom हो गया, ठीक है, और Ligand जिस स्क्वायर ब्रैकेट से क्या होता है? घिरा होता है, ठीक है। ये Central Atom हो गया, ठीक है, ये Central Atom हो गया, Central Atom मान लीजिए ये हो गया, ठीक है। और Central Atom के चारों तरफ क्या होता है? Ligand होता है, ठीक है। Central Atom के चारों तरफ क्या होता है? Ligand होता है, ठीक है। ये Central Atom के चारों तरफ क्या हो गया? Ligand हो गया, ठीक है। और ये किससे घिरा हुआ होता है? एक स्क्वायर ब्रैकेट से, ठीक है। किससे घिरा होता है? स्क्वायर ब्रैकेट से, ठीक है। इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं? Coordination Sphere कहते हैं, ठीक है। तो Coordination Sphere किसको कहेंगे? Coordination Compound में Central Atom और Ligand जो स्क्वायर ब्रैकेट से क्या होता है? घिरा हुआ होता है, ठीक है। क्या होता है? Central Atom और Ligand जो होता है क्या होता है? एक स्क्वायर ब्रैकेट से घिरा हुआ होता है, उसी को क्या कहते हैं? Coordination Sphere कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो Coordination Sphere किसको कहेंगे, या कोऑर्डिनेशन एंटिटी किसको कहेंगे, या फिर आयोनाइजेशन स्फीयर, और उसी को हिंदी में क्या कहते हैं? उपसहसंयोजन जालक, ठीक है। तो किसको कहेंगे? Central Atom के चारों तरफ Ligand जिस स्क्वायर ब्रैकेट से क्या होता है? घिरा हुआ होता है, उसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं हम लोग? Coordination Sphere. मतलब क्या, जो Complex Compound या फिर coordination compound में जो स्क्वायर ब्रैकेट होगा, इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहेंगे? Coordination Sphere कहेंगे, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन हम लोग देखते हैं।
देखिए Coordination Compound उपसहसंयोजक यौगिक में Central Atom तथा Ligand स्क्वायर ब्रैकेट के द्वारा क्या होते हैं, घिरे होते हैं, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा, घिरे होते हैं, ठीक है, क्या हो जाएगा, घिरे, घिरे होते हैं। इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं, उपसहसंयोजन जालक कहते हैं, ठीक है। Coordination Compound क्या हो जाएगा, Coordination Compound में जो Central Atom और Ligand एक स्क्वायर ब्रैकेट के द्वारा क्या होते हैं, घिरे होते हैं, इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं, उपसहसंयोजन जालक कहते हैं, ठीक है। उपसहसंयोजक जालक को इंग्लिश में क्या कहेंगे, Coordination Sphere कहेंगे, या फिर कोऑर्डिनेशन एंटिटी कहेंगे, या फिर आयोनाइजेशन स्फीयर कहेंगे, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन Coordination Sphere किसको कहेंगे, Coordination Compound में Central Atom तथा Ligand स्क्वायर ब्रैकेट के द्वारा क्या होते हैं, घिरे होते हैं, इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं, उपसहसंयोजन जालक कहते हैं, ठीक है। अब जैसे ये PtCl4 हो गया एग्जांपल के लिए, तो ये जो आपका स्क्वायर ब्रैकेट हो गया, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट हो गया, यही आपका क्या हो गया, इसका Coordination Sphere हो गया, ठीक है। जैसे ये भी, ये क्या हो गया, ये स्क्वायर ब्रैकेट हो गया, यही क्या हो गया आपका Coordination Sphere हो गया, ये भी क्या हो गया आपका स्क्वायर ब्रैकेट हो गया, इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहेंगे, Coordination Sphere कहेंगे, ठीक है। तो सेंट्रल सेंट्रल Coordination Compound में जो Central Atom तथा Ligand एक स्क्वायर ब्रैकेट से घिरा हुआ होता है, उसी को क्या कहते हैं, उसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं, Coordination Sphere कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट, इस फिगर को बना लेना है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है Central Atom. Central Atom किसको कहते हैं उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। Central Atom क्या होता है सबसे पहले देखिएगा फिगर, ये आपका हो गया क्या, Coordination Sphere हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, Coordination Sphere हो गया। इसके बीच में क्या होता है, एक Central Atom होता है जिसको किससे दिखाते हैं, एम से दिखाते हैं, और इसके चारों तरफ क्या होता है, Ligand होता है। इसके चारों तरफ क्या होता है, Ligand होता है, ठीक है। तो इसके चारों तरफ दे दिए क्या, Ligand, ठीक है। तो सेंट्रल ये क्या हो गया हमारा स्क्वायर ब्रैकेट हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, Central Atom हो गया, और इसी के चारों तरफ क्या होगा, Ligand होगा, ठीक है। तो Central Atom किसको कहेंगे उसके बारे में जानेंगे सबसे पहले। तो Coordination Sphere में जो एटम के चारों ओर उपस्थित होता है, सॉरी एक सेकेंड, Coordination Sphere में पर उपस्थित हुआ परमाणु जो अपने चारों ओर Ligand से क्या होते हैं, घिरे हुए होते हैं, ठीक है। Coordination Sphere ये हो गया Coordination Sphere, इसके अंदर जो एक एटम होता है इसके चारों तरफ क्या होता है, Ligand से घिरा हुआ होता है, ठीक है। इसी एटम को क्या कहते हैं, Central Atom, ठीक है। किसको कहेंगे Central atom? Coordination sphere में उपस्थित वह एटम जो अपने चारों ओर किससे घिरे हुए होते हैं? Ligand से घिरे हुए होते हैं। किससे घिरे हुए होते हैं? Ligand से। मतलब Coordination Sphere के अंदर वह एटम जो जिसके चारों तरफ क्या होगा? Ligand होगा, ठीक है, जिसके चारों तरफ क्या होगा? Ligand होगा, उसी को क्या कहेंगे? Central Atom कहेंगे। कोऑर्डिने Central Atom किसको कहेंगे? Coordination Sphere के अंदर, किसके अंदर? Coordination Sphere के अंदर वह एटम जिस एटम के चारों तरफ क्या होगा? Ligand होगा, ठीक है, जिस एटम के चारों तरफ क्या होगा? Ligand होगा, उसी एटम को क्या कहेंगे? Central Atom कहेंगे। इसका मतलब समझ में आ गया? Coordination Sphere के अंदर वह परमाणु जो क्या होगा, जिसके चारों तरफ क्या होगा? Ligand होगा, उसी एटम को क्या कहेंगे? Central Atom कहेंगे। और इसी को हिंदी में क्या कहते हैं? केंद्रीय परमाणु, ठीक है, समझ में आ गया। Coordination Sphere किस, Coordination Sphere के अंदर जो एक सेंट्रल एक एटम होगा जिसके चारों तरफ क्या होगा? Ligand से घिरा हुआ होगा, ठीक है, वह एटम जो क्या होगा? Ligand से चारों तरफ से क्या होगा? घिरा हुआ होगा, ठीक है। Coordination Sphere होगा, उसके अंदर क्या होगा? Central Atom होगा, यही क्या होगा? चारों तरफ से क्या होगा? घिरा हुआ होगा, ठीक है। जो Ligand Ligand के से चारों तरफ से क्या होगा? घिरा हुआ होगा, उसी को क्या कहेंगे? Central Atom, ठीक है। Coordination Sphere के अंदर उपस्थित हुआ एटम जो अपने चारों ओर किससे घिरे हुए होते हैं? Ligand से घिरे हुए होते हैं, उसी को क्या कहते हैं? Central Atom कहते हैं या केंद्रीय परमाणु कहते हैं, ठीक है। तो Central Atom का डेफिनेशन याद हो गया। Coordination Sphere के अंदर वह वह परमाणु जो पर, जिसके चारों तरफ क्या होता है? Ligand से घिरा होता है, उसी को क्या कहते हैं? Central Atom, ठीक है। चलिए इसका डेफिनेशन लिख लीजिए, क्या हो जाएगा डेफिनेशन? Coordination Sphere में उपस्थित हुआ परमाणु जो अपने चारों ओर किससे घिरे हुए होते हैं? Ligand से घिरे हुए होते हैं, उसी को क्या कहते हैं? Central Atom कहते हैं या केंद्रीय परमाणु कहते हैं, ठीक है। अब देखिए ये Central Atom जो होगा वो क्या होगा, जैसे मान लीजिए ये है, ठीक है, ये क्या हो गया? स्क्वायर ब्रैकेट हो गया। जैसे अब एग्जांपल हम लोग लेना चाहें FeCN6, जैसे या PT FeCN6 ही ले लेते हैं, FeCN6, ठीक है। ये Fe जो होगा, ये Central Atom जो होगा वो इसमें जो Coordination Compound में जो Central Atom होगा वो डी ब्लॉक का पाया जाता है। ये जो एलिमेंट होगा ये यहाँ जो पाया जाएगा Central Atom जो पाया जाएगा वो जनरली किस ब्लॉक का होगा? डी ब्लॉक का। डी ब्लॉक मतलब पीरियोडिक टेबल कैसे बनता है? ऐसे बनता है। ये हो गया आपका पीरियोडिक टेबल, जनरली ऐसे ही बनता है, ठीक है। ये हो गया आपका एस ब्लॉक, ठीक है, ये हो गया पी ब्लॉक, ठीक है, ये हो गया आपका डी ब्लॉक और ये हो गया आपका एफ ब्लॉक, ठीक है। तो coordination compound में जो Central Atom होगा वो किस ब्लॉक का होगा, डी ब्लॉक का होगा। किस ब्लॉक का होगा, डी ब्लॉक का होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें एक एक्स्ट्रा क्या गुण होता है उसके बारे में पहले हम लोग समझते हैं, ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। एफई का देखिए तो क्या है, एफई का परमाणु संख्या कितना होता है, एफई कितना होता है परमाणु संख्या देखिए तो एक बार 26। एफई का कितना होता है, एफई 26 होता है, ठीक है। एफई कितना होता है, 26 होता है, ठीक है। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कीजिए तो क्या हो जाएगा, वन एस टू हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, टू एस टू हो जाएगा, उसके बाद कितना हो जाएगा, टू एक सेकंड, टू एस टू हो जाएगा, उसके बाद कितना हो जाएगा, टू पी सिक्स हो जाएगा, टू पी सिक्स हो जाएगा, थ्री एस टू हो जाएगा, थ्री पी सिक्स हो जाएगा, थ्री पी सिक्स हो गया, उसके बाद फोर एस टू हो जाएगा, जोड़िए तो दो दो चार छः दस दो बारह बारह छः अठारह दो बीस हुआ, अभी भी छः बचा हुआ तो क्या हो जाएगा, three D sorry three D six हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए लास्ट ऑर्बिट, लास्ट जो कक्षा है वो क्या है, थ्री डी सिक्स है, तो इसको खोलिए तो थ्री डी सिक्स कैसे होगा, डी में कितना होता है, डी में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, दस होता है, ठीक है, और इसमें कितना होता है, पांच होता है कक्षा, एक दो तीन चार एक पांच, ठीक है। अब छह इलेक्ट्रॉन आपके पास तो सबसे एक दो तीन चार पांच, ठीक है, इसमें छह इलेक्ट्रॉन है तो सबसे पहले एक एक इलेक्ट्रॉन सब में जाएगा, एक दो तीन चार पांच इलेक्ट्रॉन, ठीक है। उसके बाद पांच इलेक्ट्रॉन के अलावा कितना टोटल इलेक्ट्रॉन कितना है, छह इलेक्ट्रॉन है, तो छठा इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएगा, ठीक है। अगर सातवां रहता तो फिर यहाँ आता, लेकिन छह इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, मेटल है, एफ क्या है, धातु है, तो धातु क्या करता है, इलेक्ट्रॉन क्या करता है, देता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ये देता है। लेकिन coordination compound में जो धातु उपस्थित रहेगा Central Atom के रूप में, केंद्रीय परमाणु के रूप में, किसमें, coordination compound में जो मेटल उपस्थित रहेगा, धातु उपस्थित रहेगा, किस रूप में, केंद्रीय परमाणु के रूप में उपस्थित रहेगा, वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन लेता है, वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है। क्यों लेता है, देखो समझ समझो यहाँ, जनरली ये मेटल क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है, लेकिन देखिए इसके पास अगर इसको इलेक्ट्रॉन दिया जाए तो इसके पास क्या है, यहाँ जगह खाली है, देखो तो यहाँ भी जगह खाली है, यहाँ भी जगह खाली है, यहाँ भी जगह खाली है, तो ये इलेक्ट्रॉन अगर देने वाला अगर ताकतवर है, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉन इसको दे भी सकता है, ठीक है। ये लेगा नहीं, आसानी से नहीं लेगा, लेकिन सामने वाला अगर कोई मजबूत देने वाला है, ठीक है, तो वो क्या कर देगा, इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, ठीक है। तो इसके पास जगह खाली है तो इस कारण से ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ले लेता है। इसी कारण से क्या होता है, ये सब कंपाउंड हम लोग किसमें पढ़ते हैं, coordination compound में, ठीक है। ये उलझा हुआ धातु क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है, लेकिन इस कंपाउंड में अगर coordination compound में धातु क्या करता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने लगता है, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने लगता है। और इलेक्ट्रॉन कौन ग्रहण करता है, जो क्या होता है, एसिड क्या करता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन क्या करता है, एसिड क्या है, इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, ग्रहण करता है, ठीक है। तो इसी कारण से Central Atom जो है लुईस एसिड की तरह क्या करता है, व्यवहार करता है, ठीक है। Central Atom के पास क्या होता है, coordination compound में जो Central Atom होता है उसके पास क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की क्षमता होती है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, ग्रहण करने की क्षमता होती है। इसी कारण से इसको ये कैसा व्यवहार करता है, लुईस एसिड की तरह, ठीक है। तो coordination compound में जो Central Atom होता है उसको क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता होती है। समझ में आया कैसे ग्रहण करेगा, ये भी समझ में आ गया, ठीक है। Coordination compound में क्या करेगा, Central Atom इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है, ग्रहण करेगा। इसी कारण से ये कैसा व्यवहार करेगा, लुईस एसिड की तरह व्यवहार करेगा, ठीक है। कैसे ग्रहण करेगा ये भी समझ में आ गया। और किस ब्लॉक का Central Atom जो होगा वो किस ब्लॉक का एटम होगा, डी ब्लॉक का, ठीक है। किस ब्लॉक का होगा, डी ब्लॉक का होगा, ये बात हमेशा याद रखना, ठीक है। और Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ग्रहण करेगा। और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वो कैसा व्यवहार करता है, लुईस एसिड की तरह, ठीक है। अब देखिए ये Fe जो है इलेक्ट्रॉन लेगा, ये Central Atom जो है वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, ठीक है। Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, लेकिन इसको देगा कौन, देगा कौन, Ligand, ठीक है। इलेक्ट्रॉन कौन देगा, Ligand देगा। इसको इलेक्ट्रॉन कौन देगा, Ligand देगा। इसका मतलब Central Atom अगर इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो किससे कौन देगा, इसको Ligand देगा, ठीक है। इसका मतलब Ligand के पास क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, ठीक है। तो इस स्थिति में Central Atom जो क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन ले रहा है, और दे कौन रहा है, Ligand दे रहा है, ठीक है। ये समझना है। Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, ठीक है, और Ligand क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा। Central Atom किससे इलेक्ट्रॉन लेगा, Ligand से लेगा, ठीक है। Ligand के पास माइनस चार्ज होता है, ठीक है, तो वो सब चीज दिखाएंगे। Ligand के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है जिसके कारण से ये किसको दे देता है, Central Atom को दे देता है। और जो इलेक्ट्रॉन लेता है वो कैसा व्यवहार करता है, लुईस एसिड की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। तो इसी पॉइंट को हम लोग लिखेंगे। आप देखिए ये आपका क्या हो गया, Central Atom हो गया। ये क्या हो गया, Coordination Sphere हो गया, ठीक है, ये Coordination Sphere हो गया, ठीक है। और ये आपका क्या हो गया, Central Atom हो गया।
नेक्स्ट, Coordination compound में Central Atom के पास इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता होती है, इसलिए Central Atom लुईस एसिड की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। यही पॉइंट, इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ग्रहण करता है, ठीक है। क्यों ग्रहण करता है समझ में आ गया, क्योंकि उसके पास क्या है, जगह है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का, ठीक है। सामने वाला देने वाला होना चाहिए, अगर ताकतवर है देने वाला, इसका मतलब वो क्या कर लेगा, ले लेगा, ठीक है। तो Coordination compound में जो Central Atom होगा उसके पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का क्षमता होगा। Central Atom के पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का क्षमता होगा। क्या होगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का क्षमता होगा, और जो इलेक्ट्रॉन लेता है उसी को क्या कहते हैं, एसिड कहते हैं, ठीक है। तो ये कैसा व्यवहार करेगा Central Atom, लुईस एसिड की तरह। कभी कभी ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, ठीक है। तो Coordination compound में जो Central Atom होगा वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। इसी कारण से ये कैसा व्यवहार करता है, लुईस एसिड की तरह व्यवहार करता है। नेक्स्ट, इसका एग्जाम्पल, इसमें देखिए PtCl4 है, इसमें Central Atom कौन हो जाएगा, PT हो जाएगा, ठीक है। Central Atom क्या हो जाएगा, PT हो जाएगा। इसमें Central Atom कौन हो जाएगा, Fe हो जाएगा, ठीक है। इसमें Central Atom कौन हो जाएगा, Ni हो जाएगा, ठीक है। तो Central Atom पहचानने आ गया। Central Atom किसका होगा, डी ब्लॉक का होगा। ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। इसी कारण से ये कैसा व्यवहार करेगा, लुईस एसिड की तरह व्यवहार करेगा, ठीक है। तो और Central Atom कहेंगे किसको, Coordination Sphere में जो एटम उपस्थित होगा जिसके चारों तरफ क्या होगा, Ligand से घिरा हुआ होगा, ठीक है, उसी एटम को क्या कहेंगे, कोऑर्डिनेशन सॉरी Central Atom कहेंगे, ठीक है। तो दो तीन चीज हमेशा याद रखना है, ठीक है। Coordination Sphere के अंदर वो वाला एटम जिसके चारों तरफ क्या होगा, Ligand होगा, उसी को क्या कहेंगे, Central Atom. Central Atom जो होगा वो क्या होगा, किस ब्लॉक से होगा, डी ब्लॉक से होगा। और Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। इसी कारण से ये कैसा व्यवहार करेगा, लुईस एसिड की तरह व्यवहार करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट हो जाएगा हम लोग का Ligand. Ligand किसको कहते हैं, आप ही लोग बताइए डेफिनेशन। Ligand किसको कहते हैं, देखिए Ligand ये हो गया। Coordination Sphere के अंदर जो Central Atom होगा, Central Atom के चारों तरफ जो होगा एटम, उसी को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। Coordination Sphere हो गया, इसके अंदर जो Central Atom है, Central Atom जिसके चारों तरफ जो एटम उपस्थित है उसी को क्या कहते हैं, Ligand कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, Coordination Sphere हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया आपका, Coordination Sphere हो गया। इसी के अंदर क्या हो गया, Central Atom हो गया, ठीक है। और Central Atom के चारों तरफ जो होगा, जो एटम होगा उसी को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। Ligand को किससे दिखाते थे, एल से दिखाते थे, ठीक है। तो यही क्या हो गया आपका, Ligand हो गया। Coordination Sphere होगा, ठीक है, Coordination Sphere होगा, उसके बाद उसके चारों तरफ क्या होगा, Coordination Sphere होगा, उसके अंदर क्या होगा, एक Central Atom होगा, Central Atom के चारों तरफ जो एटम उपस्थित होगा उसी को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। अब देखिए Ligand जो हो सकता है वो अकेले भी हो सकता है या फिर एटम का समूह भी हो सकता है, या तो परमाणु होगा या तो परमाणु का समूह, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये हो गया Central Atom, ये कभी कभी ऐसा हो सकता है कि सिर्फ मान लीजिए H है या फिर H है, ठीक है, तो ये अकेले हुआ, या फिर कभी ऐसा भी हो सकता है कि OH माइनस है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, परमाणुओं का समूह हो गया, ये क्या हो गया, परमाणु हो गया। तो Ligand किसको कहेंगे, Coordination Sphere में वह एटम या एटम का समूह, क्या Coordination Sphere में वह एटम या एटम के समूह जो किसके चारों तरफ उपस्थित होते हैं, Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होते हैं, उसी को क्या कहते हैं, Ligand कहते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, तो Ligand का डेफिनेशन क्या हो जाएगा, Coordination Sphere में उपस्थित वह एटम या एटम का समूह, ठीक है, वह एटम या एटम का समूह, वह परमाणु या परमाणु का समूह समूह जो किसके चारों तरफ उपस्थित होता है, Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होता है, उसी को क्या कहते हैं, Ligand कहते हैं, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन देखते हैं हम लोग। देखिए Coordination Sphere में उपस्थित वह एटम या परमाणु या परमाणु का समूह जो Central Atom के चारों ओर उपस्थित होते हैं उसे क्या कहते हैं, Ligand कहते हैं, ठीक है। Coordination Sphere होगा, ठीक है, Coordination Sphere होगा, उसके अंदर क्या होगा, Central Atom होगा, Central Atom के चारों तरफ जो परमाणु या परमाणु का समूह उपस्थित होगा उसी को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। Coordination Sphere में उपस्थित वह एटम या एटम का समूह, वह परमाणु या परमाणु का समूह जो क्या होगा, Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होगा, उसी को, उसी एटम को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। चलिए इस फिगर को बना लेना है, इसके आगे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्या है, देखिए अभी हम तुरंत देखें कि Central Atom, ठीक है, Central Atom जो हमारा एम था, ठीक है, Central Atom जो हमारा एम था, ये क्या करता था, इलेक्ट्रॉन को क्या करता था, ग्रहण करता था, ठीक है। तो ग्रहण करता था तो किससे ग्रहण करता था, Ligand से ग्रहण करता था। किससे ग्रहण करता था, Ligand से ग्रहण करता था, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, देगा, Ligand क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन इसको क्या करेगा, देगा। ये क्या करेगा, मेटा, ये Central Atom इलेक्ट्रॉन लेगा और देगा कौन, Ligand, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन देता है, जो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं, बेस कहते हैं, ठीक है।
उसको क्या कहते हैं? बेस कहते हैं। जो इलेक्ट्रॉन लेगा, जो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा? लेगा, उसको क्या कहते हैं? एसिड कहते हैं, ठीक है। उसको क्या कहते हैं? एसिड कहते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन देगा उसको क्या कहेंगे? बेस कहेंगे, ठीक है। तो Ligand कैसा व्यवहार करेगा? लुईस बेस की तरह व्यवहार करेगा। कैसा व्यवहार करेगा? लुईस बेस की तरह। और Central Atom कैसा व्यवहार करेगा? लुईस एसिड की तरह, ठीक है। Central Atom क्या करता है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। Central Atom क्या करता है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। और ये Ligand क्या करता है? इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, मतलब क्या करता है? इलेक्ट्रॉन देने का क्षमता रखता है, ठीक है। देगा कैसे? अब देखिए Central Atom के पास क्या होता है, या तो माइनस चार्ज रहेगा या तो क्या रहेगा, लोन पेयर रहेगा। क्या रहेगा Ligand के पास? क्या रहेगा? लोन पेयर का मतलब समझना, जैसे नाइट्रोजन है, ठीक है, नाइट्रोजन का परमाणु संख्या कितना है? सात है, ठीक है। तो ये दो और पांच, ठीक है, दो और पांच हो गया। अब देखिए इसके अंतिम कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है? पांच इलेक्ट्रॉन। तो अब एन का करो तो कितना ये बंधन बनाएगा? तीन बंधन बनाएगा। कितना बंधन बनाएगा? तीन बंधन बनाएगा, ठीक है। इसके अंतिम कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है? पांच इलेक्ट्रॉन। पहले करो तो एक दो तीन हो गया, चार पांच, ठीक है। अब देखिए ये तीन बंधन जब बनाएगा तो ये तीनों बंधन ये बनाने में ये इलेक्ट्रॉन क्या चला जाएगा? इसमें चला जाएगा। अब ये देखिए दो इलेक्ट्रॉन बचा, एक सेकेंड, ये दो इलेक्ट्रॉन देखिए दिख रहा होगा, ये दो इलेक्ट्रॉन बचा, इसी इलेक्ट्रॉन को कहते हैं लोन पेयर, ठीक है। लोन पेयर मतलब क्या होगा? दो इलेक्ट्रॉन होगा जो लोन पेयर होगा, ठीक है। या तो क्या होगा, चार्ज क्या होगा, जैसे ओ एच लिखा हुआ है माइनस, ठीक है, ये भी माइन, या तो चार्ज ये इलेक्ट्रॉन होने का मतलब देने का कारण मतलब समझ में आया कि या तो माइनस होगा या तो क्या होगा, लोन पेयर होगा, ठीक है। अगर Ligand के पास होगा इलेक्ट्रॉन तभी तो देगा ये Central Atom को, तो Ligand के पास क्या होता है, या तो माइनस चार्ज होता है या तो क्या होता है, लोन पेयर होता है, ठीक है। तो लोन पेयर रहेगा या फिर माइनस चार्ज रहेगा किसके पास, Ligand के पास, ठीक है। तो इसके कारण से ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन दे देता है, ठीक है। ये माइनस चार्ज या फिर लोन पेयर किसके कारण उत्पन्न होता है, इलेक्ट्रॉन के कारण, ठीक है। तो अब देखिए Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, सॉरी इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ग्रहण करेगा, ठीक है। Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और Ligand क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है। Ligand क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा। Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और Ligand क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, ठीक है, सॉरी देगा। Central Atom इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और Ligand क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है। तो Central Atom अगर इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा, एसिड हो जाएगा, और Ligand अगर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, दे रहा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। तो Central Atom आपका कैसा, लुईस एसिड की तरह व्यवहार करेगा और Ligand कैसा करेगा, लुईस बेस की तरह व्यवहार करेगा, लुईस अम्ल की तरह व्यवहार करेगा, ठीक है। तो Ligand कहते किसको होते हैं, Coordination Sphere में उपस्थित हुआ एटम जो Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होता है।
किसको कहेंगे Ligand? Coordination Sphere के अंदर उपस्थित वह एटम या एटम का समूह, वह परमाणु या परमाणु का समूह जो क्या होगा, Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होगा, उसी को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। और Ligand क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन देता है, इसी कारण से ये कैसा व्यवहार करेगा, लुईस बेस की तरह व्यवहार करेगा। चलिए, Coordination Sphere उपसहसंयोजक जालक में Ligand के पास इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता होती है। क्या होता है, देने का क्षमता होता है, इलेक्ट्रॉन देने का क्षमता होती है, इसीलिए Ligand लुईस क्षार या लुईस बेस की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। Coordination Sphere में जो Ligand होता है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देने का क्षमता रखता है, इसी कारण से ये कैसा व्यवहार करता है, लुईस बेस की तरह या लुईस क्षार की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। चलिए देखिए Ligand क्या हो जाएगा, इसमें एच जी आई फोर है तो ये आई क्या हो गया आपका Ligand हो गया, ठीक है। K four F E C N six है तो इसमें सी एन आपका क्या हो गया, Ligand हो गया, ठीक है। F E N A four F E C L four है तो इसमें सी एल क्या हो गया आपका Ligand हो गया, ठीक है। तो Ligand क्या हो जाएगा, जो Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होगा, Coordination Sphere के अंदर Central Atom के जो चारों तरफ उपस्थित होगा उसी को क्या कहेंगे, Ligand कहेंगे, ठीक है। चलिए अब है Coordination Polyhedron. Coordination Polyhedron होता क्या उसको पहले समझेंगे। चलिए देखिए यहीं पे समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक Ligand है, ठीक है, ये क्या हो गया, Coordination Sphere हो गया, ठीक है। इसके अंदर क्या हो जाएगा, एक Central Atom हो जाएगा। अब इसके पास मान लीजिए अगर चार Ligand है तो ये चारों Ligand को तो ऐसे रखेगा नहीं, ऐसे एक दो तीन चार, चारों Ligand ऐसे रखेगा नहीं। क्यों नहीं रखेगा, देखो ये सभी चारों बंधन जो है वो किससे बनता है, इलेक्ट्रॉन से बनता है। किससे बनता है, इलेक्ट्रॉन से। और इलेक्ट्रॉन पे कैसा चार्ज होता है, माइनस, ठीक है। ये बंधन जो बनता है, ये बॉन्ड जो बनता है किससे बनता है, इलेक्ट्रॉन से बनता है। और इलेक्ट्रॉन पे कैसा चार्ज होता है, माइनस। अब आप ही लोग बताओ, ये माइनस माइनस, ये माइनस और ये माइनस दोनों नजदीक हो गया तो इसके कारण से क्या हो जाएगा, विकर्षण होगा। क्या होगा, विकर्षण, जिसको क्या कहते हैं, रिपल्सन कहते हैं, ठीक है। अगर ये इलेक्ट्रॉन पे कैसा चार्ज होता है, माइनस होता है, तो ये भी माइनस ये भी माइनस पास में हो गया तो ये क्या हो जाएगा, रिपल्सन हो जाएगा। तो इस तरह से ये बनाना गलत है, ठीक है। तो अब कैसे बनता है देखिए ध्यान से, ये क्या हो गया, Coordination Sphere हो गया, ठीक है। इसके अंदर क्या हो जाएगा आपका Central Atom हो जाएगा, ठीक है।
क्या हो जाएगा, यहाँ Coordination Sphere हो गया, इसके अंदर क्या हो गया, Central Atom हो गया, ठीक है। तो ये जो चार अगर मान लीजिए इसके पास Ligand है तो सबसे पहला जो Ligand बनेगा ये यहाँ एक Ligand हो जाएगा और सेम ये Ligand हो जाएगा एक इसी प्लेन में यहाँ, ठीक है। इसके बीच का जो एंगल होगा वो होगा 109 डिग्री 5 मिनट, ठीक है। कितना होगा, 109 डिग्री 5 मिनट, ठीक है। अब दूसरा जो होगा वो क्या होगा, इसके जस्ट ऊपर होगा, ठीक है, त्रिविमीय संरचना के जैसा, ठीक है। ये जैसे मान लीजिए हम लोग बना देते हैं कार्बन चार बंधन बनाता है, ऐसे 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 ऐसे, ये पूरी तरीके से गलत है, ऐसा बनाना नहीं है, ठीक है। ये जो एक्चुअल में होता है ये चारों बंधन जो होता है 109 डिग्री 5 मिनट पर होता है, ठीक है। कितना होता है, 109 डिग्री, ना कि ये 90 डिग्री के हिसाब से, ठीक है। तो देखिए अगर ये Coordination Sphere हो गया, ये Central Atom हो गया, इसके चारों तरफ अगर चार Ligand है, ठीक है, तो पहला Ligand तो हो जाएगा एक ही सतह में, एक ही तल में, दो दो Ligand, ठीक है। अब तीसरा Ligand जो होगा वो क्या होगा, इसके जस्ट ऊपर होगा, ठीक है। जस्ट ऊपर यानी कि इसको किससे दिखाते हैं, मोटा लाइन से, ठीक है, इसको किससे दिखाएंगे, मोटा लाइन से। इसके इसके बीच जो एंगल होगा वो कितना होगा, 109 डिग्री 5 मिनट। इसके इसके बीच, इसके इसके बीच भी जो होगा एंगल कितना होगा, 109 डिग्री। ये क्या है, उसी तल में नहीं है, उसी प्लेन में नहीं है, ये क्या है, इसके जस्ट ऊपर है, ठीक है। और जितना ये ऊपर है उसी के जस्ट पीछे बोर्ड के ये अंदर है, ठीक है। ये बोर्ड के ऊपर हो गया, ये वाला बोर्ड के ऊपर हो गया ये Ligand, ठीक है, 109 डिग्री 5 मिनट पे, इसके साथ भी 109 डिग्री 5 मिनट पे, ठीक है। और जितना ये वाला मोटा वाला ऊपर है, ठीक है, बोर्ड के ऊपर साइड, उतना ही अंदर है, कितना, 109 डिग्री 5 मिनट पे चौथा Ligand. तो अंदर वाले को दिखाते हैं किससे, डॉट से, ठीक है। तो इसके बीच भी एंगल कितना हो जाएगा, 109 डिग्री 5 मिनट, ठीक है। तो मतलब क्या, स्पेशियल अरेंजमेंट जो होता है, त्रिविमीय संरचना जो होता है किसका, Ligand का, ठीक है। Ligand का जो त्रिविमीय संरचना होता है उसी को कहते हैं Coordination Polyhedron, समन्वय बहुलक, ठीक है। तो अब से समझना है, कार्बन पे जैसे ये चार बंधन बना देते हैं, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, ये बनाना गलत है, ठीक है। इसको कैसे बनाना है, सी हो गया, एक ऐसे हो गया, एक ऐसे हो गया, ठीक है। और दूसरा क्या बन जाएगा, थोड़ा सा मोटा ऐसे करके 109 डिग्री 5 मिनट पे, और एक क्या बन जाएगा, डॉट डॉट। ये मोटा वाला हो गया बोर्ड के जस्ट ऊपर, और ये जितना ऊपर हो गया ये डॉट डॉट वाला क्या हो गया, उतना ही अंदर हो जाएगा, ठीक है। और सबके बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 109 डिग्री पांच मिनट, ठीक है। 109 डिग्री कितना हो जाएगा, पांच मिनट हो जाएगा, ठीक है। तो इसी त्रिविमीय संरचना को क्या कहते हैं, Coordination Polyhedron या फिर समन्वय बहुलक, ठीक है। सेंट्रल, इसका डेफिनेशन देखते हैं, समन्वय बहुलक का देखते हैं। Central Atom के चारों ओर Ligand के स्पेशल अरेंजमेंट, ठीक है, स्पेशल अरेंजमेंट मतलब त्रिविमीय संरचना को Coordination Polyhedron कहते हैं, ठीक है, या समन्वय बहुफलक कहते हैं। Central Atom के चारों ओर जो Ligand का संरचना होगा, त्रिविमीय संरचना होगा, ठीक है, Ligand के Central Atom के चारों तरफ Ligand का जो त्रिविमीय संरचना होगा उसी को क्या कहेंगे हम लोग, Coordination Polyhedron कहेंगे, ठीक है। चलिए इसका फिगर देखते हैं और क्लियर हो जाएगा। देखिए ये है, इसके बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 109 डिग्री 5 मिनट। यहाँ का एंगल कितना हो जाएगा, 109 डिग्री 5 मिनट लिख लेना है, 109 डिग्री 5 मिनट, ठीक है। और देखिए ये कैसा फिगर बन रहा है, टेट्राहेड्रल के तरह, ठीक है। ये कैसा फिगर बन रहा है, टेट्राहेड्रल के तरह। अगर नॉर्मल बनता है, एम रहता, ऐसे एल बनता, ऐसे दो ही Ligand रहता, ठीक है, तब ये कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा। ये क्या हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा, ठीक है। Coordination Polyhedron इसका क्या हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। इसमें क्या है, टेट्राहेड्रल के तरह बन रहा है, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे, इसका Coordination Polyhedron क्या हो जाएगा, टेट्राहेड्रल हो जाएगा। तो इसका मतलब समझ में आया कि Central Atom के चारों तरफ जो Ligand का त्रिविमीय संरचना होगा उसी को क्या कहेंगे, Coordination Polyhedron. और उसके बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 109 डिग्री 5 मिनट। कितना हो जाएगा, 109 डिग्री 5 मिनट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये देखिए इसका एंगल कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो ये कैसा हो जाएगा, टेट्राहेड्रल नहीं होगा, यहाँ हो जाएगा टेट्राहेड्रल नहीं होगा, लीनियर होगा, ठीक है। ये कैसा हो जाएगा, ये कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। फिगर में क्या हो जाएगा, ये भी लीनियर हो जाएगा। Coordination Polyhedron क्या हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा, L I N E A R, ठीक है। ये कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। Coordination Polyhedron क्या हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, आज हम लोगों ने सबसे पहला टॉपिक जो पढ़ा वो क्या पढ़ा, important terms of coordination compound, ठीक है। Coordination compound के महत्वपूर्ण टर्म, ठीक है। तो सबसे पहला जो हम लोग पढ़े वो क्या पढ़े, Coordination Sphere, ठीक है। सबसे पहला क्या पढ़े, Coordination Sphere. सबसे पहला क्या पढ़े, Coordination Sphere. Coordination Sphere या इसी को क्या कहते थे, कोऑर्डिनेशन एंटिटी, या इसी को क्या कहते थे, आयोनाइजेशन स्फीयर, ठीक है। तो Coordination compound में जो Central Atom तथा Ligand एक स्क्वायर ब्रैकेट के द्वारा क्या होते हैं, घिरे हुए होते हैं। Coordination compound में क्या होता है, एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर क्या होता है, Central Atom, और Ligand क्या होता है, घिरा हुआ होता है, ठीक है। तो इसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते थे हम लोग, Coordination Sphere कहते थे। क्या कहते थे, Coordination Sphere. और Coordination Sphere का दूसरा नाम क्या था, कोऑर्डिनेशन एंटिटी, और उसी का दूसरा नाम क्या था, आयोनाइजेशन स्फीयर। और हिंदी में क्या कहते थे, उपसहसंयोजन जालक, ठीक है। तो Coordination Compound में Central Atom तथा Ligand एक स्क्वायर ब्रैकेट से घिरे हुए होते हैं, ठीक है। किससे घिरे हुए होते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट से। उसी स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं, Coordination Sphere कहते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा हम लोग पढ़े क्या, Central Atom, ठीक है। Central Atom किसको कहते थे, Coordination Sphere में उपस्थित वो वाला एटम, ठीक है। Coordination Sphere में उपस्थित वो वाला एटम जिसके चारों तरफ क्या होता है, Ligand से घिरा हुआ होता है। वो वाला एटम जो क्या होता है, Ligand से चारों तरफ से घिरा हुआ होता है, उसी को क्या कहते हैं, Central Atom कहते हैं, ठीक है। Coordination Sphere के अंदर वो वाला एटम जो क्या होता है, चारों तरफ से Ligand के द्वारा घिरे हुए होते हैं, उसी को क्या कहते हैं, Central Atom. और Central Atom जनरली जो होगा वो क्या होगा, डी ब्लॉक का होगा। कैसा होगा, किस ब्लॉक का होगा, डी ब्लॉक का होगा, ठीक है। जनरली क्या डी ब्लॉक का ही होगा, ठीक है। और ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। Central Atom क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, ठीक है। और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वो क्या होता है, एसिड होता है, ठीक है। वो क्या होता है, एसिड होता है, ठीक है। तो इसी कारण से Central Atom कैसा व्यवहार करेगा, लुईस एसिड की तरह, ठीक है। कैसा व्यवहार करेगा, लुईस एसिड की तरह। ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ग्रहण करता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट हम लोग पढ़े थे Ligand. Ligand किसको कहते थे, सेंट्रल Coordination Sphere में उपस्थित वो एटम या एटम का समूह। Coordination Sphere में क्या उपस्थित वो एटम या एटम का समूह जो Central Atom के चारों तरफ उपस्थित होते हैं, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, Ligand कहते थे, ठीक है। Coordination Sphere में उपस्थित वो एटम या एटम का समूह जो Central Atom के क्या होता था, चारों तरफ उपस्थित होता था, उसी को क्या कहते थे, Ligand कहते थे। और Ligand क्या करता था, इलेक्ट्रॉन देता था, ठीक है। Ligand क्या करता था, इलेक्ट्रॉन देता था, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन देता था, इसी कारण से ये क्या कहलाता था, बेस के तरह व्यवहार करता था, ठीक है। कैसा व्यवहार करता था, बेस के तरह। Coordination compound में Ligand, Ligand के पास क्या होता है, इलेक्ट्रॉन देने का क्षमता होता है। कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन देने का क्षमता होता है, ठीक है। तो देने का क्षमता होता है, इसीलिए Ligand कैसा व्यवहार करता है, लुईस बेस की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोगों ने पढ़ा Coordination Polyhedron, ठीक है। तो Coordination Polyhedron कुछ नहीं था, आसान सा चीज था। क्या था, Central Atom के चारों तरफ जो Ligand होगा उसी के त्रिविमीय संरचना को ही क्या कहते थे हम लोग, Coordination Polyhedron कहते थे, ठीक है। अगर वो इस टाइप का हुआ, जैसे एम था, अगर चार हुआ, एक एल ऊपर Ligand, उसके बाद दूसरा कितना हो जाएगा 109 डिग्री पांच मिनट पर, फिर एक हो जाएगा बोर्ड के ऊपर मोटा दिखाना है और डॉट डॉट में दिखाना है बोर्ड के अंदर, ठीक है। तो ये कितना, इसके बीच का एंगल कितना हो जाएगा 109 डिग्री पांच मिनट, ठीक है। तो यही क्या हो जाएगा आपका Coordination Polyhedron. तो ये क्या हो जाएगा, इसका कैसा हो जाएगा, टेट्राहेड्रल हो जाएगा। अगर यही लीनियर में हुआ तब क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, इसका Coordination Polyhedron क्या हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला आज हम लोग समझ में आ गया, Coordination Sphere पढ़े, उसके बाद Ligand पढ़े, सॉरी Central Atom पढ़े, फिर Ligand पढ़े, फिर क्या पढ़े, Coordination Polyhedron, ठीक है। इसके बाद अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, आज के लिए यहीं तक।